दाद खाज और खुजली का रामबाण इलाज। दाद खाज खुजली एक बहुत ही आम त्वचा समस्या है। यह एक फंगल संक्रमण है। अगर इसे जल्दी ठीक नहीं किया जाता है तो कितना ही दाद खाज खुजली की एंटीफंगल क्रीम लगा ले, यह फिर से हो जाती है। यह किसी कीड़े या परजीवी के कारण नहीं होता है, यह एक टीनिया कवक के कारण होता है जो कि अत्यधिक संक्रामक है। दाद किसी को भी हो सकती है। यह कुछ लोगों की अपेक्षा उन लोगों को अधिक होती है जो अधिक संवेदनशील होते हैं। यह बच्चों को भी अधिक होती है। दाद खाज खुजली आपकी त्वचा पर लाल गोलाकार निशान बना देता है। दाद शरीर के नर्म अंगों और सिर के पास होना आम बात है, पर यह शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकती है। जब दाद शरीर के अलग अलग हिस्से में होती है तो उसे अलग नाम से जाना जाता है, जैसे कि अगर दाद जननांग पर होती है तो उसे इसे जॉक दाद के नाम से जाना जाता है और यह अगर पैर की उंगलियों के बीच होता है तो इसे एथलीट फुट के नाम से जाना जाता है। इस लेख में दाद, खाज और खुजली दूर करने के घरेलू उपाय दिए जा रहे हैं। दाद खाज खुजली होने के कारण। खुजली होने का प्रमुख कारण फंगल संक्रमण होता है। फंगल संक्रमण आपकी जीवनशैली पर निर्भर करता है, जिसमें नियमित रूप से सफाई ना करना, लंबे समय तक पसीना वाले कपड़े पहनना और शरीर के मुड़ने वाली जगह को अच्छे से साफ न करने के कारण फंगल संक्रमण हो सकता है। इसके अलावा किसी चीज से एलर्जी, किसी कीड़े के काटने से, स्किन इन्फेक्शन, किसी गलत साबुन का प्रयोग, ड्राई त्वचा आदि के कारण से भी दाद खाज खुजली हो सकती है। दाद खाज खुजली का उपचार नारियल के तेल से। नारियल का तेल बहुत ही गुणकारी होता है। यह बहुत सारे घरेलू उपचार में प्रयोग किया जाता है। नारियल के तेल में माइक्रोबियल और एंटीफंगल गुण पाए जाते हैं जो कि दाद खाज खुजली के संक्रमण को खत्म करने में मदद करता है। यह दाद और कैंडिडा जैसे अन्य कवक के संक्रमण को रोकने के लिए बहुत ही असरदायक है। यह सिर या अन्य प्रभावी जगह पर लगाने में आसान होता है, इसलिए नारियल का दाद के लिए उपयोग एक अच्छा घरेलू उपचार है। दाद खाज खुजली होने पर इसे थोड़ा गर्म करके प्रभावी क्षेत्र पर लगाए। इसे कम से कम रोज तीन बार लगाए। दाद खाज खुजली का इलाज हल्दी से। हल्दी में एंटी इंफ्लामेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो कि स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होते हैं। इसके साथ ही इसमें एंटीफंगल भी होता है जो कि फंगल के संक्रमण को रोकता है। इसके लिए हल्दी पाउडर को लेके इसमें पानी मिला ले और इसका पेस्ट बना ले और इसके बाद इसे दांत खाज खुजली वाले स्थान पर ला गए और इसे सूखने दे और आंतरिक लाभ लेने के लिए हल्दी पानी या हल्दी की चाय भी पी सकते हैं। दाद खाज खुजली का रामबाण इलाज साबुन और पानी। जब आपको दाद होता है तो आपको उस जगह को साफ रखना बहुत ही आवश्यक हो जाता है। साबुन और पानी से उस जगह को अच्छे से साफ रख के उसे फैलने से रोक सकते हैं और यह फंगल संक्रमण को खत्म करने में भी मदद करता है। इसलिए उसे साबुन से धो ले और नहाने के बाद उस जगह को अच्छे से सुखा ले, क्योंकि फंगस नमी में आसानी से फैलती है। इसके लिए पाइन और कोयला से बने टैर साबुन दाद खाज खुजली के पुराने घरेलू उपचार हैं।
दाद खाज खुजली की आयुर्वेदिक दवा सेब का सिरका। सेब के सिरका दाद खाज खुजली में बहुत ही असरदायक घरेलू उपचार है। इसमें बहुत ही मजबूत एंटीफंगल गुण पाए जाते हैं। यह प्रभावित क्षेत्र पर बहुत जल्दी असर दिखता है। दाद खाज खुजली को ठीक करने के लिए सेब के सिरके को एक कपास की रुई में गीला करके अपनी त्वचा पर लगाए। इससे आपको दाद खाज खुजली से आराम मिलेगा। यह काम आपको दिन में तीन बार करना है।
यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।